हेलो गाई आप सभी को जैशी आराम और मेरे विलोग में आप सब का स्वागत है उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे हैंगे और मैं भी ठीक हूँ और मेरे विलोग में सुरू सले के अंड तक बने रहना देखते रहना तो गाईज अभी बच चुके हैं सुबह के दस मेरा सारा काम हो चुका है ना दोना खाना पीना बनाना करना सब कुछ तो आपको दिखाती हूँ आज है दंतेरस तो मेरे विलोग में देखते रहना सुरू एक दिबब ली आए थोड़ी बहुत खाली यह रखी है तो आप भी खालो किस किसको खानी है यह देखो हमारे कितने कितने बड़े मिस्ट्री वेल दाल लग रहे हैं कोई दिखत नहीं है काम में क्या बुरही है अपना काम है हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा है हाँ झाल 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 करेंगे थाओवाब ली ओ रहे हैं झाल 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 तो गाई जब बच चुके हैं साम को साड़े पांच और मैंने एक विलाउजगी शिला है आपको देखाती हूं यह देखिए विलाउज मैंने बहुत मस्त बनाया है चलो ओना केमरा करके देखाती हूं आप यह देखिए यह सारा फैलाबरा पड़ा है आप आम इसको सामेंट हैं बाकी की धनते रस है आज तैयारी करते हैं कि टकडिवगे उठाते हैं और ले के आते हैं ज़ड़ू और क्या लाना है जो भी सामान लाके यह है बॉल ये देखिए मोटी बॉड एह देखिए गाई मैं ज़ड़ू लेके आ बेगो देती हूं जलाने के लिए घीले हो जाएंगे पर बत्ती बना के और करते हैं तयारी तेल भी निकालते हैं तो देखिए गाइज यह है फिले कलर का भी लाओ और इसकी बाजू मैंने ऐसी बनाई है इसमें जलल लगाके लंबी बाजू है इसकी अब याग ऐसे दिखाती हूं आपको बस इसके काज बटन दुर्पाए होएंगे और डोरी लगेगी उसकी बेटे की साथ दी है इसलिए बताना आपको कैसा लग रहा है अब देखिए गई यह दीपक कर लिए हमने तैयर बाजरा की दाने डाली है और इसमें तेल और यह दस दीपक अब जलाते हैं हमारे नई मकान में भी जिसमें रहते हैं उसमें भी तो पहले की जल्लकूप सारी थी हमारे पास ने सारी खराब हो गई इसलिए आप अगली बा आपको देखाते हैं फूर्ट सारी रखते हैं यह और भी रखिए इसलिए अगली बार आरा हम से जलाएंगे पूपड़े जल्लल लाके अपना जब तक मकान एकदम हो जाएगा कम्प्लीट तो यह आ चुके हैं हम हमारे पूजा के कमरा में तेबल पर रख देते हैं और पीछे उजीता भी कर दिया लाइट लगा के यह लट्टू लगा दिया हमने यहां पर अभी आराम से गड़ देख रहा है उजीते में जल्ललत हमारे पास पड़ी थी पहले की लेकिन सारी खराब हो गई तो गैज मैंने यहां पर जला दिये हैं रेखिए सारे कमरें में और जलाए दे देखिए आपको दिखाते हैं हम कैसे जल्लार और रोसनी और रख्या हमारे इदर थोड़ी बहुत लाइट वाइट जल्डी हैं जो अब देखिए इसी जल्लार लगनी है यह देखिए हमारे यहां बर्तन सामने इदर के राइस रहते हैं हम इदर बर्तनों को काम करते हैं यह लोग जो इदर फिलेट है यहां पर जूम करके दिखाती हूं आपको इदर लग रही है लाइट तो गाइज मैंने जाडू लगा दी है अभी सुवह आठ बच्चों के चाय बना के फीली और अब मैं सफाई कर रही हूं हमारे खुर्पात एनी यह हैं इससे देखिए यह खोद्रियों गास इधर आगे दिखाते हूं आपको इसे दबाई हैं गामन का है बहुत गास खोदेए हैं अब कहीं करें पुर्पाइन आएका यह देखा है वह गीने फिलकुल साथ शाब है पट्टी आज इने साफ परदू पूरी इदर भी इदर भी सारी खोद देती हूं और आज छोटी दिवाड़ी है याग मारे साथ सपाई करी अब पोचा लगा दिया खोद लेते हैं इसको तो गाईश सब को छोटी दिवाली की रामरा मेरी तरब से और मैंने एकदम जाड दिया गास खोद गया सारा कचरा जला दिया और अब मैं ृ-बर ब ब इसमें बातरों Pol बात्रूम में कपड़े नहीं दुखते इसलिए सर अपनों के या पीछ और दोने पड़ते हैं यह देखिए मैं एक दम्या साप सबाई करके सारी घास खोद के यहां पर जला दी यह जल दी है और यह देखिए है अपनी फसल हो रखी है प्रालक है और मैं दिखाती हूँ यह बहार से यहां से मैंने एक दम पूरा साप कर दिया है सारा जाड़ पोचके इस कच्रे में आग लगा दिये यह जल दा है सब कुछ और इतरा अपने जला दिया चलिए तब बाकी का काम करते हैं कपड़े लते दोते हैं नाते हैं देखिए मैं इतने सारे कपड़े दो दिये हैं और इसमें है बैंगन की पोद हमर सेट जी ने बोया बैंटे हैं दो चार पोद बोला आप भी ले जाओ और मैं अब इसमें लगा देती हूं देखते हैं कैसे बैंगन आएंगे इन में यह बैंगनन की पोद बनाने लगानी पड़ें जो तीन पोद है तीन अन में तो गणा आ जाएंगा बीठे भी नाएंगे लग गए तो तीन अन के तो बीठे भी नाएं और ना लगे तो बाता लगे पानी तो कोब दे में हमारे आए खूब चलता रही एक नले नहीं हो यह कुछ वोड़ रखोंगे इस पेस अब दूर दूर करें लगा देशाब हमने बैंगन तो पोद यह मालू लगा रहा है दनिया तो हमारे उग नाए जन काहीं यह चक्कर पड़ों पतो ही ना है अब दुबारा बोय होना हमारे भी पेंगन के पोदा तीन पेड़ लग दें अब आ जाएंगे जब तो गंदी आ जाएंगे इनमें पानी डाल देते हैं हो गई देखिए अभी सब आग्यारे बज़ने हैं और मेरा नाना दोना हो गया और आप हम सब्जी बनाएंगे अब यह लसन चेल दी हूं यह तसारा चे कि देखिए मैं दो कुपी मेंदी लेके आ चुकी हूं और खाना खापी के रेडी हैं हम सारा काम हो गया पहले लगाते हैं मेंदी फिर मेंदी लगा लगो के उसके बाद में हम जाएंगे मार्केट शॉपिंग करने फिर आपको दिखाते हैं और अभी मेरी बेटी यह लगा करती है मैं आराम करूंगी और यह लगाएंगी तो यह देखिए यह दीदी ने इतनी मेहंदी लगा दी है और इसमाने पोटों में लगा दी है अभी पूरी लगाएंगे जब दिखाएंगे आपको तो बैज अब बच चुके हैं साड़े तीन और मैंने महंदी दोली छोड दाली मतलब अब कलर छोड़ेगी साइद दी रेती रहना और मेरी चाय भी बढ़ चुकी है आपको दिखाते हूं यह रही आप चाय पीके आगे का काम तुरू करते हैं क्या करेंगे वह सब आपको दिखाएंगे देखोगे क्या सबसे ज़्यादा कपड़े दिखते हैं और तो देखिए गए हम यह सामन लेके आ चुके हैं और बजार गए तब हम मोबैल अमरे घर पे रहे तहां नहीं रही फिर मोच चले गए वहां पर जागी याद आए तो हमने बजार का बनाए नहीं फिलोग तो आपको दिखाते हैं हम यह माला लेके आए है चार बताना और यह लाए है कलर रंगली के लिए और इसमें है लाए जलर वाली और इसमें लटकू था वह भी आती हमने देखो वह देखो उपर वहां पर लगा दिया चेक करने के लिए क्यों रात को जलेगे तब आपको दिखा देंगे और यह है इसमें भी लाइट जलेगी रात को रात हो जाएगी तब जला के दिखाएंगे आरम से यह इसका इस टेंडर तीन टांक का इस पर रखके यह गीगर डिपल आए यह तो चाहिए इसमें लाइए हैं लच्मीजी का शामान यह लच्मीजी हैं हमारी और वाकिके यह है पगल्या तोबलावे सारी चीज़ें नहीं यह दिखाएंगे तो यह देखे गई यह हैं भुल जड़ी और यह दिखी यह दिखिए यह भी है क्या क्या है मुझे दिखना फुल जड़ी हैं क्या के नाव इन चाहिँ देखे यह रखी और इसमें हैं इसमें हैं चक्री इसमें है फिल जोरी इसमें गोली है यह देखिए इसमें बंदर से मॉल्ड़ फार रहा है यह है बंब और यह है इतने तो बंब लेके आए हैं तो बताना कैसे लग रहे हैं अब इन में से सब चला लेंगे तो गई जब आपमें को रख देते हैं पेक करके यहली में मतलब बंदर करते पेक तो क्या आएंगे यह काम में बस चलाने के लिए बंब तो चला ले हो कूँ दिवाड़ी है कोई कूँ डर लगे वाई कोई कूँ चलावे और क्या करें बच्चे भी चलाते हैं लाने पड़ते हैं बच्चों के लिए तो यह देखी यह तो मैंने रख दिये हैं प्रेट करते हैं रखे सारे सावाद लश्मीकी को भी बैठाथ है इदर पकी यह भी रख दी और आपको एक ची जोड़ दिखाती हूं क्या हम यह भी लेक्या है चाकपल भी लाइते हैं आज एक जोड़ी एक जोड़ी मेरी है यह देखिए यह हमारे मोईत की है यह रख की लाग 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 अले तो गाई ठीक है अब हम बाकी के साम लगते हैं शुरूप तो गए जब यह ओ चुकी है साम और यह देखिए अप लाइट लग चुकी है खो और हम में बताते हैं आपके लिए ये देखिए एक लेट तो ये है ये जल्डी कि इसमें देखिए ऐसे चल रहे हैं तारे-तारे से ये चल रहे देखिए और अब ये आपको देखाती हूं ये मैं ने देखा कर लिए हैं बस अब जलाती हूं इन में बाजरे के दाने भी गेलने चाहिए देपगन के अंदर दो दो चार चार दाने गेल के ही जलाने चाहिए आपको बताती हूं हमने सुवाबीन की चाप बनाई है सुवाबोडी की बनती है यह गीला करके उसमें जंडी सी मिला पेट के मैंने एक दो बार पहने भी बताई थी बिलोग में तो उसकी सबजी बना दी है आटा उटा भी गुंद लिया है और बस अब दीपक जला के और कर लेते हैं पूजा एक लेट यह है अभी हमने उदर थोड़ी शी फिलग विलग की दिक्कत है अरे यह तो बंद भी कर दी अभी यहाँ पे वीडियो बनाईती यहाँ पे अटा यह पिलग अटा गई मोनी का यह है यह यह दीपक जलडा है यह हमारे भागवान जी बैठे हुए है यह दिखाती हुए एक लाइट यह है यह जल्डई इसकी ऐसी आरी देखिए वह लट्टू जलते है ना काड़ा पीला यह देखें लाल पीला नीला लाइट और अब हमें दीपक जला देती हूँ और यह है हमारा रोसनी की हो रही है इतनी हो रही है बंब चल दे हैं तो गाईज हमने रोटी पानी बना ली और खाबी नहीं है और आज है छोड़ी दिवाली तो अब इस विलोग को हम यही पर एंड करते हैं वीडियो को जादा सेर करना तो अब मैं मिलती हूँ आपको अगले विलोग में जब तक कि दिया आप सभी को जैशी अराम